नमस्कार, न्यूजरूम पोस्ट देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ काजल शर्मा पंजाब की हरनास संदू ने Miss Universe का किताब जीत कर पूरी दुनिया में भारती महिलाओं की खुपसूर्ती, व्यक्तित्व और शांदार सोच का परचम लहरा दिया है 21 साल की हरनास 21 साल बाद Miss Universe का किताब जीतने वाली तीसरी भारतिया हैं इससे पहले साल 1994 में पहली बार सुश्मिता सेन ने और दूसरी बार साल 2000 में लारा दत्ता ने Miss Universe का किताब जीता था Miss Universe का खिताब जीतते ही पूरी दुन्या में हर्णास संथू की चर्चा शुरु हो गई है कहीं उनकी खुबसूरती की चर्चा है तो कहीं उनके शांदार जवाब की आज हम आपसे हर्णास संथू के बारे में वह सारी बाते शियर करेंगे जिसे जानना आप भी जरूर चाहते होंगे साथ ही आपको हरनास संदू के उस रास के बारे में भी बताएंगे जिसे जानकर आपको भी हरनास पर नाज होगा Miss Universe बनने का सफर हरनास के लिए असाल नहीं था चन्रिगर में पैदा हुई हरनास ने बचपन से ही इस मुकाम तक पहुशने के लिए काफी संगश और मेहनत की है हरनास ने 17 साल की उम्र से ही मौडलिंग की शुरूआत कर दी थी इस साल मिस दीवा की प्रतियोगिता में हरनास ने अपने संकर्ष की खानी सुनाते हुए सभी को प्रभावित कर दिया था हरनास ने बताया कि पहले वो बहुत ही नाजुक मांसिक खालात वाली लड़की थी उन्हें कई बार अपने शरीर को लेकर अभधर टिपडियों का सामन भी करना पड़ा लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी वह एक युद्धा के तरह संकर्ष करती रही और उन्होंने खुद को एक ताकतवर महिला के तौर पर इस्थापित किया इस्राइल में हुए मिस यूनिवर्स प्रत्योगिता में दुनिया भर की 75 से ज़ादा खुपसूरत महिलाओं ने हिस्ता लिया हरनास संदु ने परागवे की नादिया फरेरा और दक्षिन अफरीका की ललेला मस्वाने को पच्छाड कर इस खिताब पर कबसा जमाया है जिसका ज़्वाब देते हुए हरनास संदु ने कहा कि आपको खुद पर भरोसा रखना होगा अपनी अपने लिए खुद ही बोलना होगा क्यूकि आप अपने जीवन के नेता हैं हरनास के इसी आत्म मिश्वास से भरे जवाब ने उनके लिए Miss Universe का खिताब पक्का कर दिया था हरनास संदू मौडलिंग के साथ साथ अभिनए की दुनिया में भी कदम रख चुकी है वह अपने एक्टिंग की करियर की शुरुवात पंजाबी फिल्मों से कर रही है Miss Universe 2021 का खिताब जीतने के बाद हरनास के लिए बॉलिवूट के दर्वाजे भी खुल जाएंगे हरनास संदू अपने बारे में बताती हैं कि कभी एक लड़की होने की वज़ा से उन्हें अपने अस्तित्व पर संदे होता था लेकिन आज वो खुद को युवाओं के लिए एक प्रेणा मानती हैं हरनास कहती हैं कि पूरी दुनिया के सामने वह गर्व से यह कह सकती हैं कि वो एक सहस और करुना से भरी एक ऐसी महिला हैं जो अपनी जिंदगी को एक उद्देश्य के साथ जीना चाती हैं और शांदार विरासत छोड़ कर जाना चाती हैं